इस वीडियो में हम तीन बातें करेंगे। तलाक ज़रूर लेना चाहिए अगर ऐसे हालात हैं तो। दूसरा, ऐसा कौन सा तलाक है जो दस दिन में मिल जाता है? तीसरा, इस तलाक के क्या फ़ायदे हैं? आप पति पत्नी हैं, आपके दो बच्चे हैं, आज आपका रिश्ता ऐसा बन चुका है कि एक साथ रहना मुश्किल हो गया है। पति का दिल करता है कि वह पत्नी को जान से मार दे या खुद मर जाए। ऐसा ही पत्नी का दिल करता है कि पति को जान से मार दे या खुद मर जाए। आपने सोचा कि अगर आप पति पत्नी जो बच्चों के माँ बाप हैं और अगर पति ने गुस्से में पत्नी को जान से मार दिया तो कत्ल के जुर्म में पति को जेल हो जाएगी, यानी बच्चों के ऊपर से माँ का साया उठ जाएगा और पिता जेल में होगा। आप जो माता पिता हैं, आप किसी के बच्चे भी हैं। अगर कोई गलत उठाएंगे तो आपके माता पिता पर क्या बीतेगी, वो कैसे जी पाएंगे आपके बिना। ऐसी नौबत ही ना आए, इससे तो अच्छा है आप तलाक ले लें। लड़ाई का कोई भी कारण हो सकता है। तलाक हो जाए कोई बात नहीं, तलाकशुदा का ठप्पा लग जाए कोई बात नहीं, पर कम से कम सब ठीक तो रहेंगे। पति अपने तरीके से ज़िंदगी जी पाएगा और पत्नी अपने तरीके से ज़िंदगी जी पाएगी। बच्चों की देखभाल भी होगी अगर शांति होगी। लड़ाइयों से बच्चे क्या सीखेंगे? वैसे तलाक लेने के बाद ज़िंदगी आसान नहीं होती, लेकिन ऐसे हालात हो जाएं तो तलाक लेने से ज़िंदगी आसान हो सकती है। इसके लिए आप फैमिली कोर्ट में तलाक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर भी मैं आपको बता दूं कि तलाक दो तरह के होते हैं, एक म्यूचुअल कंसेंट तलाक और दूसरा एक तरफा तलाक। आपको म्यूचुअल कंसेंट यानी आपसी सहमति वाला तलाक लेना है। यह तलाक आप आपको दो हेयरिंग में ही मिल जाता है और बस आप इतना ध्यान रखें कि तलाक देने का अधिकार सिर्फ कोर्ट के पास है, एफिडेविट पर लिखा हुआ तलाक की कोई मान्यता नहीं है, इसलिए अच्छे वकील से संपर्क करें। बस आपस में पति पत्नी को शांति से बैठकर यह काम करना है। आप दोनों एक दूसरे की माली हालत जानते हैं कि कौन कितना कमाता है, पति कितने कमाता है, पत्नी कितने कमाती है, तो बच्चों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए बस आप दोनों शांति से बैठकर यह काम करें। पति पत्नी को एलिमनी का अमाउंट कितना देगा, बच्चे की कस्टडी कौन लेगा, अगर पिता लेता है तो पत्नी उससे कब मिलने आ सकती है, कैसे मिलने आ सकती है, बच्चों की पढ़ाई और उनका खर्चा कौन करेगा, मेंटेनेंस का अमाउंट कितना रहेगा, अगर जॉइंट प्रॉपर्टी है तो वाइफ का कितना शेयर रहेगा, अगर पति पत्नी ने कोई अपने पैसों से अलग प्रॉपर्टी बनाई थी तो उसको कैसा बांटा जाएगा।
पत्नी का स्त्री धन पति को वापस करना है। यह सब आप कोर्ट से बाहर ही सेटल कर लो। इसलिए यह आपसी सहमति वाला तलाक है, जो आपकी सहमति से ही सारे काम होंगे। सुप्रीम कोर्ट के लैंडमार्क जजमेंट पर सिविल कोर्ट को यह अधिकार दिया है कि अगर आप ऊपर वाली सारी फॉर्मेलिटीज़ पति पत्नी कर देते हैं तो दूसरी हियरिंग में ही आपको divorce की डिग्री मिल सकती है, यानी आपके घर में शांति हो जाएगी और बच्चों का भविष्य भी अच्छा बन जाएगा। अब आपको मैं इसके फ़ायदे बताती हूँ। दस दिन में केस ख़त्म हो जाने की वजह से आपका पैसा और समय बच जाता है। दस दिन के कम समय की वजह से लोगों को केस के बारे में पता ही नहीं चलता, शांति से केस ख़त्म हो जाता है। वीडियो पसंद आए तो इस ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.